हेलो दोस्तों, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका इस प्रोग्राम में जिसका नाम है Bharat ek Mauj. मैं हूं Sanjay Rajoura और आज की मौजों से मैं आपको रूबरू कराता हूं। आइए देखते हैं इस बार का Bharat ek Mauj. पड़ गई शांति, रुला दिया ना आपने बेचारे मोदी जी को। अच्छा लगता है आपको कि हर दो चार महीने के बाद देश का प्रधानमंत्री आके टीवी पे कैमरे के सामने ऐसे रोए? शर्म नहीं आती आप लोगों को? इतनी डिमांड एक इंसान से। अरे यार, वो जो लाशें नदियों में बहती हुई तस्वीरें आ रही हैं वो तो नाइजीरिया की हैं, बता दिया हमारे देश की top top researcher scientist Kangana Ranaut ने।
तस्वीरें हैं जहां गंगा में लाशें तैर रही हैं, वो वायरल हो रही हैं, लेकिन वो पता चल रहा है तस्वीरें नाइजीरिया की है।
अब आप उसको भी नहीं मानोगे तो यार किसको मानोगे? एक बंदा उससे इतनी एक्सपेक्टेशंस कि यार क्या क्या करेगा, इतने बड़े देश का बोझ उसके सर पे है, हैं, इतनी मेहनत करते हैं वो। मैंने पिछली बार भी बताया था आपको कि एक बंदा कितना कुछ करेगा यार, आपका पेट ही नहीं भरता यार, आपके घर में ट्रेजेडी हो रही है, ये क्या मोदी जी की प्रॉब्लम है? आप बार बार उनसे पूछने लगते हो ऑक्सीजन कहाँ है, अस्पताल कहाँ है, बेड कहाँ है, कुंभ क्यों कराया, इलेक्शन रैली क्यों कराई। भाई वो प्रधानमंत्री तो यही करते हैं ना, यही काम होता है उनका। हर तीन चार महीने में आपने कुछ ना कुछ कर देना है और फिर उन्होंने आके रो देना है। मतलब एक यार, this is not done, this is not fair on one man. Ask not what Modi ji has done for you, ask what you have done for Modi ji. उनकी जिंदगी देखो, उनको दुनिया भर को फेस करना पड़ता है, उनको देश को फेस करना पड़ता है, उनको सबके सामने क्या क्या बोलना पड़ता है ना। और इस चक्कर में उनसे भूल चूक हो जाती है। भाई वो भी इंसान ही है, कौन से इंसान से भूल चूक नहीं होती है? आपने क्या अपनी जिंदगी में कभी झूठ नहीं बोला क्या? कौन इंसान ऐसा है कि जो ये कह सकता है कि मैंने अपनी जिंदगी में कभी झूठ ही नहीं बोला? वो कभी कभी जबान फिसल जाती है यार। अब जाके उन्होंने बोला पहले, और यूएन में भी इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव ने बोला कि हमने तो अपनों को इतने वैक्सीन नहीं लगाए जितने हमने बाहर दे दिए। मतलब जैसे हमने एहसान कर दिया लोगों के ऊपर कि जो है कि ले जाओ भाई ले जाओ, हमारी तरफ से गिफ्ट है आपके लिए। ये तो बाद में क्लैरिटी हुई कि भैया एस्ट्राजेनेका का वैक्सीन है एक्चुअली, वो हमारा तो है भी नहीं, उन्होंने हमको बनाने के लिए दिया था और उसमें कॉन्ट्रैक्ट है कि भैया आपको इतनी डोजेस बाहर भेजनी ही भेजनी है। तो वो कोई चैरिटी नहीं है, वो बिजनेस डील थी। लेकिन मोदी जी के मुंह से निकल गया वहां से, आप उनके पीछे ही पड़ गए यार कि ये ये कैसे। पहले तो आप इस बात पर लड़ रहे कितने वैक्सीन बाहर क्यों भेज दिए, अंदर क्यों नहीं लगवाए। भाई वो भेजने थे, वो अलग बात है कि उनकी जबान फिसल गई, उन्होंने बोल दिया कि हमने एहसान कर दिया दुनिया के ऊपर। अब ये देखो कि आप अपने आप को उनकी पोजीशन में रख के देखो, ठीक है, उनको दुनिया भर के सामने जाके बोलना पड़ता है कि हम कोरोना से लड़ रहे हैं साइंटिफिक तरीकों से, हमारे वैज्ञानिक निरंतर काम कर रहे हैं। कौन से वैज्ञानिक हैं ये बताना बड़ा मुश्किल है क्योंकि है ही नहीं कोई यहाँ पे, फिर भी उनको बोलना पड़ता है। Do you realise how difficult it is to manufacture this kind of a picture?
ये इतना बड़ा जो एक बनाना आपको एक दिन करना पड़ जाए ना तो चौबीस से अड़तालीस घंटे रहो आप। ये तो फिर भी तीन चार महीने में एक दफा रोते हैं यार। उनको बोलना पड़ता है हमारे यहाँ वैज्ञानिक तरीकों से काम हो रहा है कोरोना से लड़ने के लिए। वो बाहर कैसे बोल सकते हैं कि इनके ही गुर्गे, इनके ही मंत्री तंत्री जो है वो कोई गोबर की बात कर रहा है, कोई गौमूत्र की बात कर रहा है। जैसे साध्वी प्रज्ञा ने बोला कि मैं तो रोज गौमूत्र पीती हूँ, मुझे तो कोरोना हो ही नहीं सकता, उससे मैंने कैंसर भी ठीक कर लिया। ये जाके इंटरनेशनल फोरम पे थोड़ी बोल सकते हैं। इनके मंत्रियों ने पूरा एक डाइट चार्ट बना रखा है कि सुबह उठ के इतने चम्मच गोबर खाओ, इतना गौमूत्र पियो नाश्ते के बाद, नाश्ते से पहले, फिर बीच में वो भाभी जी कोई पापड़ है वो खा लो, और फिर रात को कुछ सोने से पहले डार्क चॉकलेट खा लो, और आ, क्या कहते हैं शंख बजाओ। और शंख, हाँ इंपॉर्टेंट बात, शंख बजाने के बाद सोने से पहले आपको अंग्रेजी में बोलना है गो कोरोना गो, क्योंकि कोरोना जो है फॉरेनर है ना, हालांकि आया चाइना से है लेकिन इंडिया में आके वो अंग्रेजी में ही बात समझता है। तो आप ये बोलोगे जा कोरोना जा, तो वो नहीं जाएगा। शंख बजाते वक्त आपको गो कोरोना गो बोलना, ये ये मैं नहीं बोल रहा, ये जो है बीजेपी के लोगों ने एक पूरा डाइट चार्ट बनाया है, और बीच में कोरोनिल लेने को भी कहा गया उसमें, वो baba ramdev की जो दवाई है। अब मोदी जी की आप पोजीशन देखो, वो जब इंटरनेशनल फोरम पे लोगों को एड्रेस करते हैं या इवन कंट्री में भी एड्रेस करते हैं, क्या कभी भी उन्होंने एक बार एक बार भी इन सब चीजों का जिक्र किया है? एक बार भी नहीं किया ना। Do you understand the difficulty of being Narendra Modi? हो क्या रहा है, बोलना क्या पड़ता है, ठीक है। मतलब मोदी जी के बारे में बिल्कुल ठीक बात है, जैसे ट्रक के पीछे लिखा रहता है ना, ड्राइवर तो महान है, हेल्पर से परेशान है। एक बार फिर मैं आपको कहना चाहता हूं, ask not what Modi ji has done for you, ask what you have done for Modi ji. Modi ji देश के लिए नहीं है, देश मोदी जी के लिए है। ध्यान रहे। जैसे कि मैंने कहा दोस्तों कि ड्राइवर तो महान है, हेल्पर से परेशान है, उसका एक और एग्जांपल आपको देता हूं, क्योंकि भारत की मौजें आजकल मतलब अपने टेंटिकल्स निकाल के दूर दूर तक जा रही हैं, इंडिया से भी बाहर पहुंच रही हैं मौजें। israel और palestine के बीच में फिर से झगड़ा हो गया, ठीक है, और मतलब अब उसकी पॉलिटिक्स क्या है, वो झगड़ा क्यों है, उसकी हिस्टोरिकल रीजंस क्या है, वो इस प्रोग्राम का स्कोप नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये है Bharat ek Mauj, लेकिन मौज वहां तक पहुंच गई। israel और palestine के बीच में झगड़ा हुआ और यहां पे बैठे बैठे कुछ लोग जिनको कि आजकल के मॉडर्न लैंग्वेज में भक्त कहा जाता है, वो बेमतलब में उछल रहे हैं। उनको वो बेमतलब ततैये बन के भिनभिना रहे हैं यार, कि वो israel को बोल रहे हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं। अरे तुमसे मांगा है किसने israel को तुम्हारे साथ की जरूरत है क्या? वो एक्नॉलेज भी नहीं कर रहे यार। मतलब बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना यार, खाम खाई। वो नेतन्याहू ने ट्वीट भी किया कि जिन जिन देशों के झंडे लगा के कि भाई thanks for standing with us, उसमें इंडिया का झंडा नहीं था।
ये बता दूं कि इंडिया की जो ऑफिशियल स्टैंड जो यूएन में है वो ये थी कि हम palestine के हक में बोल रहे हैं, ऐसा कुछ अभी रिसेंटली देखा था। मैं थोड़ी वेग बातें इसलिए भी कर रहा हूं ताकि आप थोड़ा खुद भी रिसर्च करें इसके ऊपर, खुद भी देखें कि असल में मुद्दा क्या है, इंडिया का स्टैंड क्या है। बहरहाल वो अलग बात है, भक्त लोगों की बातें करते हैं तो उनको मतलब वो israel ने वो इंडिया का झंडा भी नहीं लगाया अपने thank you tweet में। ये यहां से बेमतलब में बोल रहे हैं कि आपने हमारा झंडा नहीं लगाया, कोई बात नहीं, हम फिर भी आपके साथ हैं। मतलब कॉलेज में वो लड़के नहीं होते जो मतलब मुफ्त की खाना खाने के लिए शादियों में घुस जाते हैं बिना बुलाए, और फिर जो ओनर है मतलब या जिस जिनकी भी घर परिवार जिनकी भी शादी है वो उनको धक्के मार के बाहर निकाल देते हैं, फिर भी कहते हैं कोई बात नहीं, आपने हमें धक्के मारे, एक्नॉलेज भी नहीं किया, फिर भी हमारा आशीर्वाद आपके साथ है। हद बेइज्जती है यार, गजब बेइज्जती है। मतलब वो जो कॉलेज में वो स्टॉकर टाइप लड़के नहीं होते जो सॉफ्ट दिल के स्टॉकर्स होते हैं, रांझना टाइप, जो अपने आप को यही सोचते हैं कि मैं तो सारी दुनिया से मोहब्बत करता हूँ लेकिन दुनिया मुझे रिजेक्ट करती है, ठीक है। वो मतलब लड़की उसे एक्नॉलेज भी नहीं करती, लड़की को उसके एग्जिस्टेंस का इल्म भी नहीं है, लेकिन उसको भयंकर प्यार है उस लड़की से। और फिर वो लड़की जब किसी और के साथ चली जाती है और अपने दोस्तों के साथ निकल लेती है तो दिल थाम के बोलते हैं जा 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 सिमरन, तू जी ले अपनी जिंदगी, मैं फिर भी मैं फिर भी तुझे, तू चाहे मेरी हो या ना हो, मैं फिर भी तेरा हूं। इस लेवल की दुर्गति इन्होंने करा के रखी हुई है। अभी मैं एक ट्वीट आपको पढ़ के सुनाता हूं, मैंने नोट करके लिखा, ट्वीट है या फेसबुक पोस्ट है, मैंने नोट करके रखा हुआ था, जरा पढ़ के लेवल देखिए। ट्वीट में लिखते हैं, सॉरी पोस्ट में या ट्वीट में, I don't remember, वहां से लिखते हैं कि यहूदियों का मूल डीएनए द्वारका के यदुवंशी राजपूत से है। समझे आप? यहूदियों का मूल डीएनए जो है वो द्वारका के यदुवंशी राजपूत से है और 5700 वर्ष पहले israel रावण के दादा की नगरी थी। मतलब 5700 वर्ष पहले israel रावण के दादा की नगरी थी। israel की राजधानी रामलला है और gaza पट्टी का मूल नाम गजापति हुआ करता था। ये भाई साहब लिख रहे हैं कि सत्तावन सौ साल पहले रावण के दादा की, यार तुम इतनी इंफॉर्मेशन दे रहे हो तो रावण के दादा का नाम भी देते यार, किसी को पता ही नहीं रावण के दादा का नाम क्या। अगर आपको सत्तावन सौ साल पुरानी बातें बताएं तो रावण के दादा का नाम किसी को मालूम है? रावण के बाप का भी नाम मालूम है किसी को? वो भी नहीं मालूम है। जो वो जरूरी इंफॉर्मेशन तो लिखी नहीं, और israel के बारे में अनाप शनाप लिख दिया वहां पे। ये इजरायलियों को अगर पता चल जाए कि ये जो जितने हंड्रेड परसेंट भक्त है ना, ये सबका हीरो हिटलर है, तो पता चलेगा इनको कि israel है क्या।
ठीक है, तो थोड़ा सा आप ये, ये, ये देखें कि this is what our prime minister has to defend. Have some sympathy guys. अब बीच में ऐसी ऐसी चीजें होती रहती हैं, इसीलिए हमारे, हमें प्रोग्राम का नाम रखना पड़ा है Bharat ek Mauj. mohan bhagwat ने बोला कि जो जो कोरोना में, mohan bhagwat पता है ना आपको कौन है, आरएसएस के जो वो है बॉस हैं, वो बोलते हैं कि कोरोना में जो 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 लोगों की मृत्यु हुई है उनकी मुक्ति हो गई है। आहा हा हा, आनंद आनंद। काश के दुनिया के सारे जो लीडर्स हैं और उनके स्पिरिचुअल बॉसेस हैं इस पूरी महामारी में इसी तरह की बयानबाजी करें यार कि मुक्ति हो गई है, भक्ति करो मुक्ति मुफ्त ले जाओ। अब नया शगुफा छोड़ा गया है कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के फायदे गिराने के लिए IT cell ने, बीजेपी के IT cell ने एक नया वो शगुफा छोड़ दिया है कि जब सेंट्रल विस्टा बन जाएगा तो सरकार जो अब तक हजारों करोड़ रुपए किराया भरती थी पुरानी बिल्डिंग्स का, वो बच जाएगा। है सरकार किराया भरती थी, मतलब वो किराएदार थे, हजारों करोड़ का किराया जाता इतने सालों से। सवाल ये उठता है मकान मालिक कौन है, किसको किराया दे रही थी सरकार? अब जैसे मोदी जी को बाहर जाके बोलना पड़ता है कि हम दुनिया भर में या कहीं पे भी जब टीवी अपीयरेंस होती है उनकी, जब भी कोई उनको सुन रहा होता है तो उनको बोलना पड़ता है कि हम साइंटिफिक तरीके से कोरोना से लड़ेंगे। जैसे कि कल भी उन्होंने डीएम्स वगैरह से और मीटिंग करके बोला कि भाई हमारा कोरोना के प्रति रिस्पॉन्स जो है ना डायनेमिक होना चाहिए। तो अब ये डायनेमिक रिस्पॉन्स कैसा हो रहा है मैं जरा ये बताता हूँ कि ये तो पता ही है उनको जो डाइट चार्ट बनाया गया है बहुत डायनेमिक है वो, ठीक है। उसके बाद जो है कोयम्बटूर में जो है बहुत दिनों के यज्ञ के बाद एक corona devi मंदिर स्थापित कर दिया गया है। और भी डायनेमिक इफेक्ट स्ट्रीट्स पे भी हुआ यूपी के अंदर, जहां पे बीजेपी के लोगों ने रिक्शे पे हवन करते हुए शहरों में घुमाया, गो कोरोना गो कहते हुए। इस तरीके के डायनेमिक काम हो रहे हैं, लेकिन ये पब्लिक में नहीं बोले जाए, बाहर जाके हम नहीं बोल सकते कि हमारे ये इंडिजिनस जो चीज़ें हैं और जो genuinely made in India efforts हैं ना वो करे जा रहे हैं, वो ट्रूली साइंटिफिक एफर्ट्स हैं, बट बाहर की दुनिया क्या समझेगी, वहां थोड़ी बोल सकते हैं। बहरहाल baba ramdev को प्रॉब्लम हो गई यार, खामखा के कुंभ के मेले को बोलना हिंदुइज्म को बदनाम करने वाली बात है यार। कैसे भैया? भाई अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है और आपसे कहा जा रहा है कि घर से मत निकलो है, और आपको जाना है किसी आसपास की किसी दुकान पे जाना है या किसी आ, काम से जाना है, किसी सरकारी दफ्तर में जाना है और आपको बोला जा रहा है मत निकलो, तो क्या उस दुकान की बेइज्जती होगी, क्या सरकारी दफ्तर की बेइज्जती होगी?
आपकी, आपकी सुरक्षा के लिए तो कहा जा रहा है, इसमें धर्म कहां से लेके आ गए यार बीच में? अगर मैं, अ, मंदिर जा रहा हूं और मंदिर की सीढ़ियों पर उस दिन बारिश हो गई है और बारिश की वजह से वहां पे इस तरह की कीचड़ हो गई है कि सीढ़ी पे जो बुजुर्ग लोग हैं उनके पैर फिसल सकते हैं, उनको चोट लग सकती है, उनको गंभीर चोट लग सकती है, और मैं वहां पे एक बोर्ड लगा दूं कि आज मंदिर मत जाएं या एक दो दिन मंदिर मत जाएं क्योंकि इसको सूख जाने दे, तो क्या ये मंदिर की बेइज्जती है, हिंदू, हिंदुज्म की बेइज्जती है? क्या लॉजिक है यार ये? Oh shit, why am I talking about logic, I am sorry. तो दोस्तों ये था इस बार का Bharat ek Mauj. अ, अगली मौजों के साथ आपके पास आता रहूंगा, लेकिन अगेन I am emphasising, इस बात को जरूर ध्यान रखें कि मोदी जी इस देश के लिए नहीं है, देश मोदी जी के लिए है। थोड़ी एम्पैथी दिखाएं। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में।